Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। रेडी स्टार्ट। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय की ओर से कराए गए एक सर्वे के इस निष्कर्ष पर आश्चर्य नहीं कि सांसद आदर्श ग्राम योजना से अपेक्षित उद्देश्य पूरा नहीं हो सका। इस महत्वाकांक्षी योजना के सही ढंग से आगे न बढ़ने के आसार तभी उभर आए थे, जब यह सामने आया था कि संसद सदस्य गाँवों को गोद लेने में रुचि नहीं दिखा रहे हैं। चूँकि खुद सत्ता पक्ष के सांसदों और यहाँ तक कि केंद्रीय मंत्रियों ने भी इस योजना के तहत गाँवों के विकास का बीड़ा नहीं उठाया, इसलिए इसकी उम्मीद कम ही थी कि विपक्षी दलों के सांसद इसके प्रति दिलचस्पी दिखाएँगे। यह हर लिहाज से एक अच्छी योजना थी। प्रधानमंत्री ने सांसदों के ज़रिए गाँवों की तस्वीर बदलने वाली इस योजना की घोषणा लाल किले की प्राचीर से की थी। यदि लोकसभा और राज्यसभा के करीब 800 सांसद हर साल एक गाँव को गोद लेकर उसे विकसित करते तो आज आदर्श गाँवों की संख्या हज़ारों में होती। ये गाँव न केवल आत्मनिर्भर होते, बल्कि ग्रामीण विकास का आदर्श उदाहरण भी पेश कर रहे होते। चूँकि खुद ग्रामीण विकास मंत्रालय की ओर से कराया गया सर्वे सांसद आदर्श ग्राम योजना की नाकामी को बयां कर रहा है, इसलिए संशय के लिए कोई गुंजाइश नहीं रह जाती। गाँवों की सूरत बदलने वाली एक उपयोगी योजना के ऐसे हश्र पर केवल अफसोस ही नहीं किया जाना चाहिए, बल्कि हर स्तर पर ऐसे उपाय किए जाने चाहिए जिससे अन्य योजनाएँ और खासकर ग्रामीण विकास से जुड़ी योजनाएँ असफलता का मुँह न देखने पाएँ।
सांसद आदर्श ग्राम योजना की नाकामी पूरा नामक उस योजना की याद दिला रही है, जिसकी रूपरेखा पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम ने बनाई थी और जिसका उद्देश्य 2020 तक गाँवों को शहरों जैसी सुविधाएँ उपलब्ध कराना था। ऐसा लगता है कि एक नहीं दो दो अवसर गंवा दिए गए। कम से कम अब तो ज़रूरी सबक सीखने में देर नहीं की जानी चाहिए। ये सबक केंद्र और राज्य सरकारों के साथ सांसदों और साथ ही नौकरशाहों को भी सीखने होंगे। सांसद आदर्श ग्राम योजना का सर्वे करने वाला आयोग भी यही कह रहा है। उसके अनुसार इस योजना के लिए पृथक फंड निर्धारित न किया जाना एक समस्या बना। लेकिन यह भी पाया गया कि जहाँ सांसदों ने अतिरिक्त सक्रियता दिखाई, वहाँ गाँवों के आधारभूत ढांचे में सुधार हुआ। इसका मतलब है कि यदि इस योजना की कमियाँ दूर की जा सकें तो देश में के गाँव आदर्श रूप ले सकते हैं। यह काम इसलिए प्राथमिकता के आधार पर किया जाना चाहिए क्योंकि कोरोना संकट के इस दौर में इसकी ज़रूरत और अधिक महसूस हो रही है कि हमारे गाँव आत्मनिर्भर बने। स्टॉप।